आपके लिए 92 न्यूज लाया यूट्यूब पर एंटर्टेन्मेंट, बेश्चुमा टॉक्शोज और फेवरिट विडियोज, अपने पसंदीदा प्रोग्राम्स देखने के लिए अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद अब्रेट्स जानने के लिए बेल आइकन क क्लिक करें काम उठे और इनसान ये सोचने पर मजबूर हो जाए कि क्या कोई शक्स इस हद तक गिर सकता है कि वो तमाम इंसाने एकदार और अपने खूने रिष्टों के तक्दूस तक को पामाल कर दे एक ऐसा ही बाकिया पेश आया कसूर में जहाबर सफाग बाप अपनी 14 साला बेटी को अपनी हिवानियत का शिकार बनाता रहा आज के प्रग्राम अंधेर नगरी में हम कसूर में होने वाली इसी अंधेर नगरी को पेनकाब करें आज के अंधेर नगरी में देखिए मुसल्मान हो तुम तो इनसान किहलाने के भी काबिल नहीं हो इस बात का तो पूरे गाउं को पता था लेकिन ये गाउं क्यों हमोश रा हम जब तक सजा को निजाम सख्त नहीं बनााएंगे न मैंनी समझता कि ये महामलात कम हो सके जब भी इनसानी जहन, इनसान होने के नाते नहीं सोचता तो कबाखतें सामने आती हैं तुम तो उसके बाप थे, ये हिवानियात का खेल कब शुरू हुआ? तैंचार में अरा गया है बाबा बुलेशा की नगरी कुसूर को नजाने किसकी नजर लग गए वो जमीन जहां से बाबा बुलेशा ने अपने रोहानी इल्म से पुरी दुनिया को मनवर किया अब वहां जहालत के अंधेरे फैल चुके हैं 2015 में कुसूर में 284 बच्चों से ज्यादती का स्केंडल मनजर आम पर आया तो सब के दिल तहल कर रह गए 17 मुल जमान गिरिफतार हुए मगर अब तक कोई भी अपने कैफरे किरदार तक नहीं पहुंच सका इसके बाद कुसूर में ही 12 कम से इन बच्चियों को ज्यादती के बाद कतल कर दिया गया और जब 2018 में कुसूर में ज्यादती के बाद कतल किये जाने वाली जैनब की लाश कच्रे के धेर से मिली तो पूरे मुलक में कोहराम मच गया हर आँख अश्कबार थी मगर कुसूर में अब जो अंधेर नगरी हुई है वो नाकाबल बरदाश्ट और नाकाबल यकीन है बाप जो अपनी उलाद के लिए घने दरख्त की मानद होता है जो अपने बच्चों खुसुसन अपनी बेटियों को जमाने के सर्दो करम से बचा कर रखता है जिसके साय में बेटियां परवांच चड़ती है मगर कुसूर में एक सफवाग बाप अपनी ही 14 साला बेटी की इज़त का मुहाफ़ज बनने की बजाए उसकी इज़त का दुश्मन बन गया और उसे अपनी हिवानियत का निशाना बनाता रहा इस खबर को लेकर हम इस पर यकीन करने से कासिर थे मगर 14 साला लड़की के साथ होने वाली अंधेर नगरी के मज़ीद हकाइक जानने के लिए अंधेर नगरी टीम पहुंची कसूर कसूर में अंधोनाग वाकियात का सिल्सला है कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहा एक के बाद एक पुरे से बुरे वाकियात जो हो सामने आ रहे हैं अभी जो एक मामला है जिसके हवाले से इस वक अंधेर नगरी टीम कसूर में मुझूद है वो यह है कि बाप ने अपनी बेटी को अपनी बरबरियत का अपने जल्म का निशाना बनाया इस सवाले से हम बात करेंगे कसूर में हमारे नमाइदा महर अब्दरह्मान से उन से पूछते हैं कि इस केस के असल हकाय क्या है देखें ये इस से बड़ा बुरा वाक्या क्या होसा है एक बाप अपनी बेटी के साथ ये बरबरियत करता है फिर बाप अपके लाँने उसका चचा भी करता है उससे आगे जाएं तो उसकी फुखो भी इसमें मलवस पाई गई गई है ये बच्ची बिचारी पता नहीं कब से जलम का शकार हो रही थी उसको मौका मिला जब मौका मिलता ही गया तो वहां से भागी और अपने नाना के पास पहुंची नाना के आगे उसने आगे रोरो के दोहाई दी अगर आप थोड़ा सा पीछे जाएंगे तो सेंखान वाला का वाक्या है फिर उसके बाद यके बाद दीगरे दस बारा बच्चीों का मामला थामने आ गए अब ये इस इस पे आके तो इनसानियत खत्म होगी इनसानियत छोड़ हर चीज खत्म होगी कैसा ये बाद था जिसने अपनी बच्ची के साथ ये दिरिंदगी की मैं तो यही कहूँगा कि इस ऐसे ऐसे मुल्मों को ऐसी सदा इपरतनाक सदा देनी चाहिए ताकि ये आने वाली नसरों के लिए भी एक सबक बाद जाए और ये सिल्सला कसूर शहर में अब रुख जाना चाहिए बज़र को आप ये बताएं सबसे पहले तो बड़ा ही हमें अफसोस है और हम तो खुद बड़ा इहरान है ये सोचकर भी कि कोई कोई सगा बाप ऐसे कर सकता है लेकिन आपकी नवासी के साथ ये जल्म हुआ है और उसी की बाप नहीं किया है तो आपको कैसे सारे इस मामले का पता चला आपको कभी पता ही नहीं था आप हमेशा से लाइलम थे कोई नहीं पुपो को लेगी है अचा तो पुपो भी ओजिए पुरी फिर देगी अचा तो बड़ा जाने पता नहीं कि छोड़िया ओ दूकरी सट्वी बाग मनौ तो नासनों ते आई ए और आज लोगा पी लाना महरा कोई बिन्हा काम महना होई बड़ी बिमार्ट किस्ता गानी मोरा रात आई राती मुलमाया से शिवेरे अच्छा मरती होना अस्तबार जाईए तो आरे आपके जाईए महरते नहीं पहुंच लें तो डाक्टर गालना सुने मंद रखास रखास डीशेज देती शापेश का डिकता अच्छा प्लीस मंगव मुट बट रातों कि यह बच्छी नम बसूँए जिता के बालता तो अच्का शोप्वो को ने से विपिघ ने भागताता हुँए सब बच्छी ने खुद बताया कि शगी पुपाःने उसका पहले मुझ बांदा ए और फिर उसके बाद उसके साथ conspiracy यह अंधेर नगरी की इंतहा देखें नाजरीन कि सगी फुपो अपनी भतीजी को जुल्म का शिकार बनवाती रही उस पर सफाकियत जो है वो लोग करते रहे दृंदगी उसके साथ लोग करते रहे उसके साथ किलवार करते रहे और वो इस तरह उस बच्ची को जो है उन लोगों के रहमों करम पर छोड़ती रहे क्या आप कहेंगे उस बाप को जो इतना जल्म करता रहा शुरू से बुरा आदमी था अगर इतना बुरा था तो आप इस बैटीस के हवाले ना करते हैं पता नहीं लगजा थी के बाप भुल गया यह तक्दीर हो जी वहात करो जागा जागा निगा बुरी लगता था अब यह बज़र्ग हमें बता रहे हैं कि वो शक्स इतना कमजर्फ और इतना घटिया जहनियत का मालिक है कि वो बुरी निगाह रखता था हर किसी पर और जब बची उसके अपनी बेटी उसके पास जाती है तो वो अपनी बेटी को भी अपने इस घटिया पन का इस अपने जल्म का शिकार बनाता है कि गांने उसके पी मानने उसके ऑनने मुल्की है इमाने मुल्की है जिक अढ गारतना, गारतना नहीं मात जानता क्या जमाना आ गया है नाजरी बहुत से प्रग्राम किये होंगे हमने अंधेर नगरी में और लेकिन ये जो अंधेर नगरी है ये अपनी नोयत की सबसे बड़ी अंधेर नगरी है जो कुसूर में ही अपनी ही बेटी की साथ एक शक्स ने ये जल्म किया उस बदनस्थी बेटी की वालदा हमारे साथ मौजूद है अब ये बताईए कितना अर्सा आपकी इस शक्स के साथ शादी रही है पंद्रा साथ रिष्टदादारों में आपकी शादी हुई यहां के गैरों में आपकी शादी हुई यहां के गैरों में आपकी शादी हुई है तो क्या करता क्या था ये? मजदूरी करता था कितने बचे हैं आपके? चार और ये जो बेटी है आपकी जिसके साथ तरह बड़ा जल्म हुआ है हेवानियत हुई है ये सबसे बड़ी है ये ये क्या पढ़ती है ये? नए स्कूल नहीं पढ़ती कुरान नहीं पढ़ी हुई है ये बची? आज़ अच्छा तो ये बताएं कि क्या मामला हुआ कि हमें ये पता चला है कि आपकी अलहदगी भी होगी थी दोनों की खावंद की और आपकी अच्छा जी बस तो नहीं गलता करदा आरस नों पाई नहीं इसको जा तो नहीं लड़ाई भी करदा सुन मारते हुए तो अखीर मन अनों तलाक दे तो बाद इस लड़के गया इस दिन आलों नो जलों किया अच्छा जी अब तलाक को कितना अरसा हुआ था आपके? एक साले हैं अभी एक साल हुआ था बाद में कुलमी होन जाते हुछ थे मुझा जूम करहा है अवर चैजी देना जाद है कि अननो इस पटेड़ हो सटा है जाजी पूपी अपने घर में ले घए और श Mike ऑपने घर में लेगी और वहां पर ये सारा जूम इस बच्ची के साथ होता और वालद जो है बार बार इसलीे पुछने रहे सगा बाप है था सगा वालद है। आप देख सकते हैं कि silकाड है कि अभी बित्दनसीब बच्ची की वालदा हमें बता रही है किस तरह उस मौसूम इस मौसूम बच्ची के साथ जिल्म होता रहा है और जिए जिल्म करने वाला कोई और नहीं अपने ही थे और ये इनसाफ मांग रही है हमारी गुजारिशा हमारे हुकाम से और ओवराल हमारे पूरे इस सिस्टम से कि जब तक ऐसे लोगों को ऐसे द्रिंदों को अबरत का निशान नहीं बनाया जाएगा तब तक ऐसी अनहोनिया होती रहेंगी और ऐसी अंधेर नगरी जो इनसान सोच भी नहीं सकता इस तरह के मामला जो है उनका सिलसला रुकना चाहिए खत्म होना चाहिए अच्छा अब ये बताएं कि आपको कैसे पता चला और कितना अरसा ये फुपी के घर रही और इस बच्ची पर जल्म के पहाड कितना अरसा तूटते रहे इसकी फुपो के घर तुम्हारे सगे अबुएंट अजी सबका आया हूँ तुम तो उसके रिखवाले थे तुम तो उसके बाप थे ये हेवानियात का खेल कब शुरू हुआ तेंचार मिन अगा है तूम्हारे सगे अबुएंट अबुएंट जी सबका है तूम्हारे सबका है तूम तो उसके बाप थे ये हेवानियात का खेल कब शुरू हुआ तेंचार मिन अगाएंगे गुज़श्टा बर्स बच्चों के खिलाफ किये गे जो बड़े जुराइम रिपोर्ट हुए उन में एगवा के 1455 केस, रेप के 502 केस, बच्चों के साथ बदफेली के 453 केस और इस्तमाई ज्यातदी के तक्रीमन 523 केस सामने आए इन वाकियात में सबसे ज्यादा संगीन जुर्म, ज्यादती का शिकार होने वाले बच्चों का कतल है रिपोर्ट कहती है कि जिन्सी हमलों के बाद कतल के कुल सो वाकियात सामने आए इदारे की तेहकिकात के मताबिक बच्चों से जिनसी ज्यादती और तशड़त करने वाले मुझरमान में घर के अंदर के अफराद, रिष्टादार और वाकफकार भी हो सकते हैं गुजश्चता साल भी बच्चों पर तशद्द करने वालों में ज्यादा तादाद उन अफराद की थी जो बच्चों को जानते थे और उनकी तादाद 1765 है मगर कसूर में होने वाले इस गिनावने वाके में 14 साला लड़की का अपना ही सफाक बाप गिनावने फिल में मुलविस था जो इस मासूम बच्ची के साथ हुआ है और जिन लोगों ने इसके साथ इतना बड़ा जल्म किया है ये सोचकर इनसान की रूह तक काम पुठे खुलम और दिरंदगी करने वाले कोई और नहीं इसके अपने ही थे बेटा ये इतना बड़ा ये हम तो सोच की भी हमारे जकीन नहीं हो रहा किस ने इतना बड़ा जिम्त किया तो मैरे पहले अब मेरी कॉल मिरा भू ला गया से पहें ने खु आखू आ हूं! अपर जलताए पेटा. यह अप अपनी वाल्दा के साथ रह रही थी यह लादा हो गए थे आपकी इमाहलीदा हुए थे. कितने एंसें से अपने वालदा के साथ रह रही थी तुम ? sen वादा अबुलाया गया है. अच्छा तो ये तुम्हारे सगे अबू हैं सगा वालद है ये हां जी सगा है जल्म की इंतहा देखिए ये तो क्यामत की निशानिया है ये तो क्यामत की निशानिया है कि इस तरहां से क्या कोई वालत क्या कोई बाप ऐसा सोच भी सकता है जो जल्म जो इंधेर नगरी उसने अपनी सगी बेटी के साथ किये तो फिर, भाग के आगी थी, क्या हुआ था? भाग के आगी थे अपने पूछा नहीं कि खूछा नहीं कि उ ठीजाओ ये अपने बाप से पूछा ओ आप फूपो नहीं कि जोग अगा नहीं कि खूदा को इसाब कekiसे पताचला? किसको बताइबात? अबे नाने को नानाबू को बताई? यह बताओ बिटा कि यह उन्होंने तुम्हें ड्राया दम काया भी था कि किसी को बताना नहीं ड्राया था बिटा आपके उम्र कितनी है? 14 साल 14 या 15 साल इस बच्ची की एजा है, यह अभी प्रॉपर बोल भी नहीं पार, उसे एक शौक में है, उस सदमे में है जब हमारी डाक साबा ने इनिशल इसका मौइना किया, तो उस पे ये के ओल्ड चेंजिस सारी प्रेजन्ट थी, मगस बच्ची की प्रॉट हो रही थी, बागि इसमें ओल्ड चेंजिस हैं, पीछे इसके साथ ये वाकियात होते रहे हैं मुल्क के चारों सूमों में गुजश्टा पांच सालों के दौरान, बच्चों से ज्यादिती के 17,862 वाकियात रिपोर्ट हुए रिपोर्ट होने वाले 10,620 वाकियात में लड़कियों को जिन्सी ज्यादती का निशाना बनाया गया जबके इसी एरसे के दौरान 7,242 लड़कों के साथ ये जल्म किया गया पाकिस्तान के मिशन ब्राय इंसानी हकुक के मताबिक पाकिस्तान में रोधाना 18 साल से कम उमर बच्चों के साथ ज्यादती के 11 वाकियात पेश आते हैं और ज्यादतन मतास्रीम को ज्यादती के बाद कित्ल कर दिया जाता है इन अफसोसनाक अधाद और शुमार से वाज़ होता है कि ये बुराई हमारे मौश्रे में सरायत कर चुकी है अपनी ही बेटी को अपनी हेवानियत का शिकार बनाने वाला ये सबबाग बाप अपने किये पर जरा भी नादिम नजर नहीं आ रहा था इनसान नुमा दिरिंदे ने अंधेर नगरी टीम के सामने अपने जर्म का इहत्राफ किया इस वक्त हमारे साथ वो दिरिंदा सिफ़त इनसान मुझूद है जो अपनी सगी बेटी को अपने जल्म और हिवानियत का शिकार बनाता रहा जो बात सोचने से भी पहले इनसान को मर जाना चाहिए उस बात पर ये शक्स बेरहमी से और बहुत ही बेगहरती से अमल करता रहा है उसे हम बात करते हैं, यह वो शक्स है जो कि अपनी बेटी को अपने भाई और एक और लड़के एक साथ मिलकर हेवानियत का शिकार मनाता रहा है नाम क्या तुमारा? अजमाल जी क्या करते हो? देडिमेंट करते हूँ रहाइशी किस इलाके के हो? कसूर के किसी गाओं के हो या किसी महले के हो? पेंट देग गंजा है कौन से गाओं के हो? गंजा है यह तुम्हारी बेटी जो है, यह कहा रहती थी? यह उद्धा साढ़े साथ रहती थी तुम्हारे साथ रहती थी? हमें ये बता चला है कि तुम्हारी और तुम्हारी बीवी की लेंगी हुगी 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 तुम तो उसके वालत थे, उसके बाप थे यह हवानियात का खेल कब शुरू हुआ क्रीबान तेन चार मिन उनके तुम्हारी बेटी तुम्हारे बास इतने अश्र से रही थी उठ रही थी ते उतलाक होगी सी न ते ओदो माहां दी ते छाड़की सी, मेरे पास केया तब असी कीट मुशता भी पडिएँ थे पर उब तकरीबाना पह नहीं चीटा ही वह लाओ कीट पर चीट टे फिर मैं ऑग कीट ऑख भूदा भी चूट यह तो दूबब फे छोटा जो मुंटा के से खो गवांडी से फिर किया तो तुम्हें मौत नहीं आई उसे पहले से करने से पहले ये सोचने से पहले तुम्हें कि जरा सा ख्याल नहीं आया कि मैं शितान से भी भड़ कर ये अमल कर रहा हूं तुम्हारी सगी बेटी है वो तुम्हारी सगी बेटी है वो तुम्हारी सगी बेटी है ये सोचने से पहल कि फूपा कि बप्टी के करते हैं। ति होड़ी घर नकिए उसको हुणे पर शुपा च्छाआ रखान मेरी। पैन मेरे अच्छा उससे पहले अपने घर में उसको जम्रोगा शकार बनाती रहे तू अजी अपने घर में भी अजी इसली अपनी बेटी को अपने पास लिया था तुमने उसकी मां के पास रहने देते कम से कम बर्बाद होने से तो बच जती है और तुम जैसे दिरिंदे से बस पाई की दमाग ये खागी तुमागा तो किस मूँ से तो अपने आपको उस बेटी का बाप कह रहते हो बस नहीं इसकी फुपो का गार कहां पर है बच्ची का और क्यों कि लेकि उसको अपने तुमारे गार से उदर था तुम लोगों की बेखैरती की वजा से कैसरा ये मुझे तो हैरत हो रही है इस शक्स की बातों पे इस शक्स की आलत पे कितना ये गटिया शक्स है कि बड़े हर चीज़ का वो जवाब जो है इतनी बेखोफी से और बेहिसी से दे रहा है नदामत का एसास तुरा सब इस पे नहीं आ रहा कि थोड़ी बंदे को नदामत हो या बंदे को शिर्बिंदगी हो और एक बार नहीं बारहा बारहा ये उस अपनी ही बेटी को जल्म और हिवानियत का शिकार बनाता रही है ये शक्स और ये हमारे मौशरे का अल्मिया हैं ये लोग और गाउवालों को भी पता था इस सारे मामले का कि बच्ची के साथ इस घर में इतना जल्म होता है और उस पूरे गाउंवालों की भी जिमदारी बनती है कि अगर इसा जुम हो रहा था तो उनको चाहिए था कि वो रोकते, वो बताते, पुलिस को इंफॉर्म करते ये तो भजी खुद भाग के अपने नाना के पास आई तो पुलिस को पता चला और पुलिस दे पिरकारवाई किये तुम कौन लोग हो? इकसान हो, ये जानवर हो तुम लोग, ये शेतानों का तुमारा खांदान है कौन लोग हो तुम? ये सारा जो घिनावना खेल है, ये कब से चल रहा था जिलसला? इसको चार महीने होगे क्या घिनावना फेल और क्या जर्म करते रहे हो तुमिन के घर जागे? वो इसके सारा जियाती करता हूँ इस बात का तो पूरे गाउं को पता था लेकिन ये गाउं क्यों खमोश रहा है? ये इनसान कहलाने के भी काबल नहीं है किस तरीके से मैंने आज तक जतने भी प्रोगैम के हैं यकीन मानी है इस से बड़ी अंधेर नगरी इस से बड़ा जल्म हेवानियत आज तक नहीं देखी और कितनी सफाकी से बताया जा रहा है बच्ची को फुपो ले गई बच्ची को फुपो ले गई उसके बाद फिरी उसके घर जाके वहां पर भी उसको सफाकीत का निशाना बनाते रहे उसको जल्म का निशाना बनाते रहे तो यह तुम जब तक पकड़ना जाता है या बच्ची बताती ना तो यह तो जलम होता रहा ना दोस्पे तो तो उनुद शर्म नीजे आनी शर्म आनी ऐनी कैसे आनी थी एक लमहे के लिए भी तुम लोगों के दमाग में ये चीज ने है कि ये मशूम बची है, मेरा खुन है बहुत सार बादन के लिए गलती, गलती एक दफ़ा होती है ऐसी गलती, मर क्यूना जाए बन्दा ऐसी गलती, करने के बारे में सोचने से पहले भी यह हमारे मौशरे का वो चहरा जो हमें इनसानियत की हदूद से बाहर ले जाता है हम इनसान बलके जानवर कहनाने के भी लाइक नहीं ऐसे लोगों की वज़ा से जो हमारे मौशरे में इस तरह की अंधेर नगरी करते है तुम्हेरे खांदानवालों को पता था सबको तुम्हारी बेहन को भी पता था सबको पता था यह जल्म कर रहा है तो तुझे तुम्हें रोका क्यों नहीं किसी नहीं बस बोला है किसने रोके हैं नहीं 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 रोका जिनको पता था हाँ जोना भी नहीं नहीं रोकिया ये है हमारे इस माश्रे का वो एक घिनावना चेहरा कितने बेहिस हो गए हम लोग कि हमारे माश्रे में ये मामलात हो रहे हैं गाउं को पता है इसके रिश्टदारों को बता है बची की फुपों को बता है और इस गिरावने केल में बाप चचा सब इन्वाल्व हैं और ये अंधेरनगरी हो रही है अगर वो बची भागर अपने नाना के पास ना आती और पुलिस को इन्फॉर्म ना करती तो इस तरह के तरिंदा सिफ़त लोग उस पर अपने जुम ठाते रहते हैं एक तरफ तो गैरत के नाम पर हवा की बेटी को मार दिया जाता है और एक तरफ ऐसे बच्ट लोग ऐसे घटिया सोच रखने वाले लोग अपनी ही बेटी को अपनी ही जल्म का शिकार बनाते हैं तुम नशा करते हो कोई? नई ये नशा निकाते है तुरुस्त दमाग है तुमारा? हाँ ये पागल तो नहीं हो? नई जी उपर देखो नई जी दमागी बिमारी तो नहीं है तुमें कोई? नई सार तो फिर तुम ने ये काम इस तरह से ये हरकत ये इतनी घटगडिया ये हरकत ये इसके बारे में सोचा भी कैसे? बस सार बोलन किया बस सर बता नहीं किया बस सर बता नहीं किया बस सर बता नहीं किया एक ही बात एक ही बात की रड़ उसका चाचा क्या करता है उना चाचा ध्याडीमांत लिए अर जो गलड़का था वो कौन है वो मोचिया अमसा है था तुम लोग यह बुजे तो लगता है कि जि इनका पूरा इलाका जो है यह इनका खानदान जो है यह सारे का सारा जो है यह टोटली नेगटिव मानिट यह लोग हैं बड़े घटिया सोच के यह लोग मालिक हैं और इनसानियत नाम की चीज़ इन में नहीं हैं बाब भी इस पूरे इस मुक्रू काम में इस गिनावने फेल में यह शामिल रहा और अब यह उस बलड़की का अब लोगों के पास रह रही थी यह तुमने भाई का तुमने भी वो काम किया है मर क्यों नहीं किया तुम इसको पता ही नहीं था तदा चाहते हो या माफी चाहते है अब जब यह लोग इस तरह के पकड़े जाते हैं फिर इनको माफी याद आ जाती है जब तक इन लोगों की पकड़ नहीं होती तो इनका हेवान जो है इनकी हेवानियत जो है वो देखने वाली होती है कि ये अपने आपको बता नहीं क्या समझते हैं जी हम कभी पकड़े नहीं जाएंगे तुम लोग सोचने से पहले तुम लोगों को इस तरह आम आदमी तो मर जाएगे सोच के या जी तो जी क्या मतलब माफी किस मूँ से माँग रहे हो किस से माँग रहे माफी माफी किस से माँग रहे माफी आपने बतीजी से माँगा तोड़े से माफी माँगा रहे हैं नहीं हमसे क्या माँग रहे हैं बतीजी से माँग रहे हैं वो तो कह रही है कि फांसी हो नहीं चाहिए इनको तुम्हारा कहा नाम है आदम तुम क्या तरेर चो तुम? तुम प्रॉपर है zona तूब उड़ाओं में रहते हो इंके हमजाय हो क्या घृनाओना फीजा और जुम करते रहे हो तूम इंके घर आगे उसके साथ जैते करता हूँ तो इसके बाप और भाईगा तुम्हें पता था है ये अल्रडी उसके साथ धुन कर रहे हैं नहीं है तुम्हे तुम जाते तो कभी किसी इन रोका नजी कभी सीन देखा नहीं जब गार में कोई नहीं था वुग्शक लें देखे हैं इनकी मुझे तो यह हैरत और यह लोग को इसमें सबसे पहली बात हुई है जी कि ये इनिशियटीव है पुलीस का ये हमारे डीपियो साब जाहिद मर्वस्त साब को इन्फरमेशन मिली कि इस तरह से एक बच्ची के साथ ये जलम हो रहा है तो उन्होंने इसके नाना को नूर एहमत को बुलाया और उसकी मुदायत में कि ये जो केस है ये रजिस्टर किया गया टू नाइटी सेवन बाई एटी अंडर सेक्शन थ्री सेवनटी सिक्स फीपीजी तो इसमें जो विक्तम है वो मनज़ा नाम की एक बच्ची है बड़ी सहमी भी बच्ची थी मैं इसे ऑस्पिटल में भी जाके मिला हूं तो इसके साथ कोई दो अड़ाई मास है और उससे भी पहले ज्यात्ती होती रही है रेप होता रहा है और उसमें इन्वालव है इसका अपना वालत सगा वालत जिसका चच्चा और इसका हमसाया इसमें जो दुख देने वली बात है कि कम्यूनिटी में से किसी ने भी इनिशेटिव नहीं लिया जब इसके नेबर को शामले तफ्तीश किया गें तो उसने बताया कि इस बात का त लेकिन ये गाओं क्यों खमोश रहा कि कियने का मतलब ये है कि पुलीस को एट लीस्ट इन्फरमेशन ही दे देते हैं जो फैक्टर अभी आप बता रहे है कि गाओंवालों को भी पताता है इस जल्म का इस सफाकियत का ये बड़ी तो बड़ी हिरानी की बात है ऐसा जल्म य यह नाने तक बात ना पोचने बच्ची भाग ना आती दुडियत मामला कभी सामने नहीं आगारा धिक हार बंड़ी की है। अगर कराइम हो रहा है तो बच्छी आपनी फूफी के पास बच्छी अब ये बच्छी ने बताया है के मेरा वालत और मेरा चचचा और वो दूसर पुलीस को ये इंफरमेशन मिल जाती तो ये बची जो हम सब की बेटी है हम सब की बेटी है तो वो शायद इस जलम से बच जाती है बहुत बड़ी बात है जी अम दॉमनी कहते हैं जी के जहां पर भी कुछ जुलम हो रहा है कोई अनहोनी हो रही है किसी किसम के ध्यर अगरी है तो कानून नाफिस करने वाले एदारों को बताना हर शहरी का फर्स है और फिर एदारों के जिबादारी बनती है कि बरवक्त कारवाई की जाए लेकिन जब हम खुद ही आँखों देखा जो सच है उसको ही जुटलाएंगे कब तक हम जूट का सहारा लेंगे हमारा मुलक, हमारा मौशरा, हम लोग उस वक्त तक तरक्य नहीं कर सकते जब तक हम जूट का सहारा लेते रहेंगे जब तक हम अपने आपको जूटी तसलियां देते रहेंगे और जब तक हम हक और सच की बात नहीं करेंगे हम जब तक इस सजा का वो निजाम सक्त नहीं बनाएंगे ना मैंने समझता कि ये मामलात कम हो सके जब भी इनसानी जहन इनसान होने के नाते नहीं सोचता तो कबाखते सामने आती है तुम्हारे सगे अभू है हान जी सब काई मेरे बोड़े साथ जनुमा अनसाब ते तुम तो उसके बाप थे ये हेवानियात का खेल कब शुरू हुआ तैंचार मिना रागे इस तरह के केसिस में ज्यातर सुलहा पर जोर दिया जाता है इस केस के हवाल से कानूनी राय लेने के लिए अंधेर नगरी टीम पहुंची माहरे कानून अजर सदीग के पास क्या वज़ा है कि ये इस तरह के केसिस जो है वो सामने आते जा रहे हैं रुकने का नाम ने ले रहे हैं देखें देखें आप जैसे लोग इस माशरे मुझे रौशनी है ना रौशनी की किरण रूमीदे मैं शायर इतनी मेहनत ना कर पहुंच इतनी आप मेहनत करते हैं सामने लेके आते हैं अड़ क्रेड़ टू अंधेर नगरी अलतला जिंदगी और इसे उसे दे हम्मत आप लोगों को यह आपने कैसा इसा इशू है मैं बहुत अर्से सिस मामने में बात कर रहा हूं लेकिन वह पात उस तरह सामने नहीं आ सकी जो रिष्टों का मैयार और तरीका एक कार है मा क्या है बाप प्या है बीटी क्या है भाई क्या है रिलिशन्स और इसके अंदर इस हदता के जहाए शादी की हदता trafficking कर दिये हैं कि यहां यह दिनने शुरह चरह कर दिये हैं और दिन ही वेज है आईन के आर्टिकल 200, 27 दो और दो एके ताहत आईने हैं पाकिस्तान में सब्सक्राइब कोई भी आईन और कानून जो है वो आईन से मुतसादम और इसी तरह दीन से मुतसादम हो नहीं सकता इन सब्सक्राइब की जो दिखने हैं यह दो जुरम है पहले समझ लीजेगा एक तो मैं आपके सामने के जजादत नहीं हैं ताजिरात पाकिस्तान के ताहत जराइम दिये हुएं दूसरी तरफ जब दीन ने भी बना किया है ना तो यह सजाएं तो डबल बनती है ना इसे जब शरा नहीं अजादत देती तो हम कौन होते हैं कि इसमें बैठके चीजें में कमी लाने के और यही वजाए है इस किसी भी जुरम में जो सबसे माला कंपाउंडेबल नहीं है माज़रत के साथ है यह हम खुद ही अपने हातों से गुनाह कबीरा को और उस कानून की अंधेर न काबल नहीं काबल शरमनाक भी है रिप जुरम तो है लेकिन जहां अदम करब है के नहीं पार कर सो रही है किस कानून के तह तैद हो और यह किस तरह कंपाउंड हो रही है नो नीज 311 जिसे मैंने का वैसे तो ये देश्चत गर्दी से भी काम नहीं है इस अफाग बाप को मैक्सिमम क्या सजा मिल सकती है होने शाइए अमर कह तक सजा तो लाजमी है 311 इसकी अंदर अगर आप अड़ कर दें कतल तो की मुथ होणी है कि वजाए कि के नौए तैसी ये लेकिन उमर कह तो हो सकती Nhा हम जब तक इस सजा का वह रोज़ां सखत नहीं बनाएंगे ना मैंनी समझता कि ये मामलाट कम हो सकें और इस केस के जैसे मैंने आपके सामने रख dorी है मैं नहीं समझता यह सुला का कि सचाए बाप हो फफो हो चचाओ नुमडी कैन इसकी मुदई सरकार है यह जिए इस बिसिकली ओफेंस अगेस्टेट स्टेट के अगेस्टेट के इसे माशरे में यह सारे इसी दो फशाद विलार्ण लगाया हुआ है लेकिन डिपेंड करता है क आप इस मामले को कैसे लेंगे यह जो मजाग है ना खादमे आलावला सुव मोटो लेना वो खतम वह मजाग था दो चार कतल किये वहां गए मजाग बनाया बेवकू बनाया आज आप रिजल्ट औरियेंटेट नहीं चाह सके और वैसे केयर टेकर सैटप असन अस्क्री साब अच्छे है जिया हादर रिजवी साब वजीर कानून मैं उनसा भी बात करूँगा इस सारे मसे मैं कोशिश करूँगा कि आपका यह प्रोग्राम का कलेप उन तक शेयर करूँ कि टेक डेट केस इस वाले केस को उठाएं और इस वाले केस को बाकाइदा एक मनत्गी अंजाम करना न इस संधेर नगरी को खतम कैस कोन करेका आप तो काविश कर रहे हैं को अन्य तो इस तरह के मामला तो कहते हैं कर नई दिखें अवेरनेस है अवेरनेस के इलावा इसका अल्टीमेट रैंड जो मैं जो होना चाहिए जो देखना चाहिए वो इसी तरह है कि इसको आप कि निशाने इबरत बना दें, दूसरा देखियेगा, इसको पॉबलिसाइस भी होना चाहिए, ब्रादर, ये बाकायदा, हम तो सोचल मेडिया बड़ी बाते कर रहे हैं, ये सारा कुछ वदा कर दूसरा आदमी इबरत आदल करें, तो इसको निशाने इबरत बना दिया गया, जिस दून आप ये कर लेंगे, दस वारा केसे, दो चार केसे आप ले जाएंगे, मंत की अंजाम तक, तो आप दुबारा मैं नहीं समझेंगा, पैसा मालना हो सकेगा, बहुत बड़ी इंपॉर्टन और बड़े इंपॉर्टन फैक्टर्स बताएं अजर साब ने, और सबसे ऐसे लोगों को इबरत का निशान नहीं बनाया जाएगा, जिनको रिष्टों के तकदुस का इल्म ही नहीं है, रिष्टों के तकदुस को पामाल करते हैं, तब तक ये जुराइम रुक नहीं पाएंगे क्या कोई इंसान इस हद तक गिर सकता है कि वो इस तरह का घिनावना जुर्म कर सके, इंसान की नफसियात के हवाले से जानने के लिए, अंधेर नगरी टीम पहुंची महरे नफसियात, डॉक्टर, सदाकत के पास ये जो वाक्या जो आप कोट कर रहे हैं, ये इस तरह के वाक्या तब होते हैं, जब एक बंदा जो इनसानी सिफात से और वैलियू से बलकुल वाकफ नाप, जब भी इनसानी जहन, इनसान होने के नाते नहीं सोचता तो कबाहतें सामने आती हैं, जो लोग भी इंसेस्ट के अंदर जाते हैं, आप यूं समझें के वो इनसानी कदरों से महरूम लोग होते हैं, यूं समझें के वो इनसान के रूप में हैवान होते हैं, और ये मौशरे में लोग पाये जाते हैं, दुनिया में जो ताजा लहराई है, इخलाकी कबाहतों के हवाले से, जिसमें सबसे ब बताएंगी कि वो अपनी बच्चियों को अपने खामद से दूर रखती है यानि एक जेनरल सी एतियात जो एक अलकॉहलिक की बीवी करती है अपनी सिक्सेंस के तैद कोई उसको सिखाता नहीं है क्योंकि वो देखती है कि उसका खामद किसी काईदे कानून का पपान नहीं है तो फिर लाजमन जो अलकॉहलिक की वाइब्स होती है वो अपनी बच्चियों को अपने खामद से काफी दूर रखती है ऐसे मौकों पर जबके कोई खराबी पैदा हो से यहां पर एक सवाल है डॉक्षर अब कि एक सगा बाप और उस बच्ची का चचा उसकी जो फुपो है जो हमने यह सारा पूरा केस कि उसमें भुपो भी इसको फोर्स करती थी कि वो दूसरे लोगों को जो है उसके साथ वो खेना होईवानी खेला जाता था उस लटकी बचारी के साथ तो कैसे यह सारे मामला जो है एक अपने ही लोग वो अपने उलाद पर इतना सुल्म कर रहे के उस 14 साले बची पे जो लोगानत होते हैं जो लोग जराइम करते हैं जो लोग इंकले किक बाहतां का शिकार होते हैं यह सब हमारे इदगिर्द ही बसते हैं और हमारे रिष्तेदार भी होते हैं हमारे वह बहन historgin करिबीश मुसरे अब ऐसे मामला, ऐसे जराइम, हम क्या कर सकते हैं अपने मौशरे को अवेर करने के लिए या ऐसे जराइम को की रोक थाम के लिए क्या एक्दामात होने चाहिए ताकि ये चीजें पना भी न पाएं। एसे मामला, तो अवे क्यों करेंगे का अई हमारा बेटा है veal उनीपस करणार, शूराल को क्रणाओं नहीं अखिए वबूसरे ये जराइम, हमारा बेटा उसनन मेंक्री कषिए युद्दा कबिन अगयाद कहाएं। कि उनके बच्चे आगे चलके सराते मुस्तकीम पर चलेंगे यगर हम उनको चलाएंगे सराते मुस्तकीम पर तो वो सराते मुस्तकीम पर चलेंगे important है जी और हम यहीं चाहते हैं कि हमारे मौशरे में जो जराइम हैं जो मसाइल हैं ना सिर्फ उनको बेनकाब किया जाए ना सिर्फ उनको उजाकर किया जाए हुकाम तक उन बातों को पहुंचा जाए बलके उन मसाइल का हल भी बताया जाए यही वज़ा है कि हमने आज डॉक् या जो रियलिटिव्स हैं या वो लोग जो इस सारे मैटर को जानते थे उस बच्ची पर जल्म हो रहा था वो खामोश थे और ये सब कर रहे थे जब ये कानून की ग्रिफ्ट में आते हैं तो बड़े मासुम बन जाते हैं कानून के मताबिक इन लोगों को सक्से सक्सादा मिलनी चाहिए और वालदैन को चाहिए कि वो अपने बच्चों का ख्याल खास तोर पर जूरू रखें बेटियों का भी और बेटों का भी ताके इस तरह के मिसाल से बचा जा सकें अगर आपके एड़ गिर्ट भी कोई अंधेरनगरी या जुल्म की दास्तान मौजूद है तो हम से इस नंबर परापता करें 0333-1920-280 और हमारा फेस्बुक पेज है facebook.com slash अंधेरनगर अंधेरनगर